हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel three little tutor में। आप लोग बार बार कमेंट करते थे कि लोकल ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, रीजन ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, बच्चे का शिफ्ट चेंज नहीं हो रहा है। तो केंद्रीय विद्यालय ने ये नोटिस निकाला है कि आप अपने बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र करा सकते हैं, रीजन ट्रांसफ़र करा सकते हैं और शिफ्ट भी चेंज करा सकते हैं। तो कुछ केंद्रीय विद्यालय जो दिल्ली के केंद्रीय विद्यालय हैं उनकी वेबसाइट पर ये नोटिस आया है कि आप अपना लोकल ट्रांसफ़र भी करा सकते हैं, रीजन ट्रांसफ़र भी करा सकते हैं और शिफ्ट भी चेंज करा सकते हैं जहां पे वैकेंसी है। तो सबसे पहले मैं आपके सामने ये नोटिस लेके आया हूं जो केंद्रीय विद्यालय नंबर वन दिल्ली कैंट का नोटिस है और इसमें इन्होंने लोकल ट्रांसफ़र के लिए नोटिस निकाला है। तो लोकल ट्रांसफ़र किस ग्राउंड पे होंगे वो इन्होंने बताया है। Allotment of physical possession of government accommodation, अगर आपका गवर्नमेंट एकोमोडेशन, आपका अगर आवास बदल जाता है, आप नए आवास में चले जाते हैं तो उस आधार पर आपके बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र हो जाएगा, मतलब केंद्रीय विद्यालय में ट्रांसफ़र हो जाएगा। पेरेंट ट्रांसफ़र category एक से चार के लिए लागू है। अगर किसी बच्चे के माता पिता का ट्रांसफ़र होता है तो बच्चे का केंद्रीय विद्यालय से भी ट्रांसफ़र हो जाएगा, मतलब उसका एक केंद्रीय विद्यालय से दूसरे केंद्रीय विद्यालय में ट्रांसफ़र हो जाएगा। शिफ्टिंग ऑफ ओन हाउस, अगर आप अपना खुद का मकान शिफ्ट करते हैं, आप नए मकान में जाते हैं, आप अपने खुद के घर में जाते हैं तो उस आधार पर भी आपके बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र हो जाएगा। सिबलिंग केस, अगर आपका कोई भाई बहन दूसरे केंद्रीय विद्यालय में पढ़ता है तो उस केस में भी आपका लोकल ट्रांसफ़र हो जाएगा। एनी अदर रीजन, कोई और रीजन जो कि वाजिब हो उसके आधार पर भी लोकल ट्रांसफ़र हो जाते हैं। अब इसमें बताया गया है कि आपको कैसे करना है। तो आपको पहले स्टेप में करना है submit your duly filled application form in duplicate in prescribe format. आपको फॉर्मेट भर के इसको जमा करना है। ये 28 मार्च को आया था नोटिस और इसका एक अप्रैल डेट दिया गया था। तो ऐसे में देख सकते हैं कि इसका डेट निकल गया है, लेकिन मैं फिर भी इसको इसलिए बता रहा हूं कि कम से कम आपको प्रक्रिया पता चल जाए। जो लोग बोलते हैं कि नहीं होता है तो उनके लिए। अब इसमें आप क्या-क्या लगा सकते हैं आप वो भी देख सकते हैं, क्या Document आपको लगाना पड़ेगा। लोकल ट्रांसफ़र फॉर्म जो प्रोफार्मा है उसको देना पड़ेगा, फिर रिसिप्ट ऑफ बोथ सिबलिंग उसको भी देना पड़ेगा, रेसिडेंस address का प्रूफ देना पड़ेगा, लो, लोकल ट्रांसफ़र का प्रोफार्मा देना पड़ेगा, ये सब आपको देना पड़ेगा। अब हम नेक्स्ट में चलते हैं। ये फॉर्म है, ये फॉर्म भर के आपको प्रोफार्मा ए है, इसमें आपको पूरा डिटेल भर के देना रहेगा तो आपके बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र हो सकता है। तो आप जल्दी से जल्दी जाके केंद्रीय विद्यालय में मिले अगर आप अपने बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। देखिए इसमें भी वही चीज़ हिंदी में दिया गया है कि हस्तांतरण के लिए रिजल्ट घोषित होने के बाद आप इसको जमा कर सकते हैं और इसमें पूरी जानकारी दी गई है। तो ये Inter Region transfer का नोटिस है जो केंद्रीय विद्यालय नंबर वन दिल्ली कैंट ने निकाला है। तो इसमें इन्होंने बताया है कि अगर आप Inter Region transfer चाहते हैं तो अपने बच्चे का फॉर्म भर के को जमा करना है। साथ ही साथ आपको कुछ Document लगाने हैं, जैसे Inter Region transfer का प्रोफार्मा लगाना है, फिर रिसिप्ट लगाना है, रेसिडेंस address लगाना है, प्रूफ ऑफ पेरेंट ट्रांसफ़र, अगर आपके बच-, आपके पिता का या माता का ट्रांसफ़र हुआ है तो उसको लगाना है। अब इसमें देखिए, इसमें जो नोट लिखा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें जो नोट लिखा है वह है inter region transfer on the basis of KVTC without parent transfer is based on merit as per approval of deputy commissioner. Delhi region mere application for inter region transfer does not confess right to get permission for admission. तो इन्होंने कहा है कि आप अगर इंटर रीजन का ट्रांसफ़र चाहते हैं केवीटीसी के आधार पर और आपके पेरेंट का ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, तो ऐसे केस में जब तक डिप्टी कमिश्नर का अप्रूवल नहीं मिल जाता तब तक आपका Inter Region transfer नहीं हो सकता और वह मेरिट बेस पे होगा। डिप्टी कमिश्नर देखेंगे कि जो कारण आपने बताए हैं वह कितना उचित है, कितना ज़रूरी है, उस आधार पे अप्रूवल होता है। तो इसका बहुत सारा कमेंट आता है कि मेरा हो ही नहीं रहा है, हो ही नहीं रहा है। तो आप कोई अच्छा रीजन दीजिए और डिप्टी कमिश्नर से अप्रूवल कराइए और हो सके तो उनसे जाकर मिलिए, अपनी जो समस्या है उन्हें बताइए, क्योंकि ये मेरिट आधार पे होता है। जब उनको लगेगा कि हाँ आपके केस में मेरिट है तो वो अप्रूवल कर देंगे और आपके बच्चे का ट्रांसफ़र हो जाएगा। और बोल रहे हैं अगर अप्रूवल हो जाएगा तो इसकी जानकारी इनके केवी की वेबसाइट पर दिया जाएगा। साथ ही साथ इन्होंने ये प्रोफार्मा दिया है, ये प्रोफार्मा भर के आपको जमा करना रहेगा। अब चलते हैं, देख लेते हैं कि अगर आप अपने बच्चे का शिफ्ट चेंज कराना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो हम आ गए हैं शिफ्ट चेंज वाली नोटिस पर। इससे भी केंद्रीय विद्यालय नंबर वन दिल्ली कैंट ने ही निकाला है और इसमें आप शिफ्ट चेंज करने का ऑप्शन इन्होंने दिया है कि अगर आप अपने बच्चे का शिफ्ट चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन उसमें इन्होंने जो आधार बनाया है वो केवल एक आधार बनाया है, वह है ओनली इन सिबलिंग केस। अगर आपका कोई भाई बहन दूसरे शिफ्ट में पढ़ रहा है तो आप उस शिफ्ट में जा सकते हैं। तो ये भी शिफ्ट चेंज करना है तो आपको अपने भाई बहन का प्रूफ देना पड़ेगा कि आपका भाई बहन किस शिफ्ट में पढ़ रहा है, जिस शिफ्ट में आप मांग रहे हैं उस शिफ्ट में पढ़ रहा है। और साथ ही साथ आपको फी रिसिप्ट दोनों लोग का फी रिसिप्ट का डिटेल भी देना रहेगा। जो आपका सिबलिंग है आपका दोनों का फी रिसिप्ट का डिटेल रहेगा और शिफ्ट चेंज का फॉर्म आपको भरना रहेगा। इसको भर के देना रहेगा तो आप, आपका शिफ्ट चेंज हो सकता है। तो ये फॉर्म है जिसमें आप भर के अपना डिटेल दे सकते हैं और आप अपने बच्चे का शिफ्ट चेंज करा सकते हैं। तो ये तीन चीज़ें थी और तीनों बहुत ही महत्वपूर्ण थी, क्योंकि एडमिशन होने के बाद ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोग को आता है कि उनके बच्चे का शिफ्ट चेंज नहीं हो रहा है, उनके बच्चे का Inter Region transfer नहीं हो रहा है, उनके बच्चे का लोकल ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। तो इस नोटिस के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि हर साल लगभग शुरुआत ही, शुरुआत के सत्र में ही यह नोटिस आती है और इस नोटिस के आने के बाद आप फॉर्म भर के अपना पक्ष रख सकते हैं। और अगर आपका सुनवाई हो गया, जैसे इंटर रीजन में आपका अप्रूवल मिल गया तो आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा, मतलब आपके बच्चे का ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.